हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand GK test series part 97 के बारे में। इससे पहले दोस्तों उत्तराखंड की इस सीरीज में मैं आपको 96 पार्ट दे चुका हूं और आज ही हमारा 97वां पार्ट है। और ये सीरीज दोस्तों हमारी उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस नाम से जानी जाती है, जिसमें हम उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करते हैं और उससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट होते हैं उनको भी हम आपको कराते हुए चलते हैं। इसी कारण इस क्लास का नाम है हमारा उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस, जिसका आज ही हमारा नाइन्टी सेवन्थ पार्ट रहने वाला है। अगर आपने इससे पहले के 96 पार्ट नहीं देखे हैं दोस्तों तो आप उसे हमारी प्लेलिस्ट पर जाकर जरूर देख लीजिएगा। आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स हेतु काफ़ी महत्वपूर्ण सीरीज ये रहने वाली है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल पे जितनी भी पुरानी वीडियोज हैं उनको भी दोस्तों आप जरूर देख लें। आपका आगामी एग्जाम हेतु बहुत महत्वपूर्ण वो वीडियोज हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के 97 पार्ट को। और दोस्तों प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको होमवर्क का क्वेश्चन दिया था, निम्न में से कौन सा स्रोत गढ़वाल क्षेत्र के विषय में सूचनाएं देता है। तो आप सभी लोगों का आंसर सही था, उपयुक्त सभी स्रोत दोस्तों में गढ़वाल क्षेत्र के विषय में सूचनाएं देते हैं। वायु पुराण, महाभारत का वन पर्व और स्कंद पुराण का केदार खंड। देखिए दोस्तों स्कंद पुराण के दो खंड माने जाते हैं, एक है केदार खंड और दूसरा है मानस खंड। मानस खंड है वर्तमान का हमारा कुमाऊं क्षेत्र और केदार खंड है हमारा वर्तमान का गढ़वाल क्षेत्र। तो ये तो हो गया स्कंद पुराण का केदार खंड हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में सूचना देता है, यानी कि स्कंद पुराण में ही जो हमारा गढ़वाल वाला क्षेत्र है इसे केदार खंड कह के संबोधित किया गया है। अगला है क्या, महाभारत का वन पर्व। तो महाभारत के वन पर्व में भी दोस्तों हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पता चलता है। और महाभारत के वन पर्व में दोस्तों जो ये गढ़वाल क्षेत्र है, गढ़वाल क्षेत्र में दो प्रसिद्ध विद्यापीठ होने का जिक्र किया गया है। ये दो प्रसिद्ध विद्यापीठ कौन कौन से थे? बद्रिकाश्रम और कण्वाश्रम। बद्रिकाश्रम जो कि हमारा चमोली जनपद में स्थित है और कण्वाश्रम जो कि हमारा पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है। वर्तमान में कण्वाश्रम को चौका घाट नाम से भी जाना जाता है। इसी के साथ साथ दोस्तों वायु पुराण में भी हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में जानकारी मिलती है। किसमें? वायु पुराण में, ठीक है। और वायु पुराण के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इस पुराण में गढ़वाल के लिए केदार खस मंडले शब्द का प्रयोग किया गया है, या केदारखंड के को खस देश का पर्यायवाची माना जाता है और केदार खस मंडले शब्द का इसमें प्रयोग किया गया है। ये सारे पॉइंट दोस्तों आपको याद रखने हैं। इसी के साथ साथ महाभारत के वन पर्वों में भी हमें इसका जिक्र मिलता है, ये मैंने आपको बता ही दिया। और महाभारत के वन पर्व में दोस्तों ये भी लिखा गया है कि लोमस ऋषि के साथ पांडवों की बद्रीनाथ यात्रा, लोमस ऋषि के साथ में पांडवों ने बद्रीनाथ की यात्रा करी थी, यह भी महाभारत के वन पर्वों में हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पता चलता है। तो ये सारे फैक्ट दोस्तों हमारे सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उपयुक्त सभी आपका इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों स्कंद पुराण में आप लोगों को बताइए कि गढ़वाल क्षेत्र को केदारखंड कहा गया है, ठीक है। इसी के साथ महाभारत काल एवं पुराणों में गढ़वाल क्षेत्र को दोस्तों क्या कहा गया है? बद्रिकाश्रम कहा गया है, तपोभूमि कहा गया है, स्वर्ग भूमि और केदारखंड नामों से इसे जाना गया है। इसी के साथ साथ दोस्तों महर्षि वेदव्यास जी ने गढ़वाल क्षेत्र के लिए षष्ठी लक्ष्य संहिता शब्द का भी प्रयोग किया है और इनके द्वारा मतलब व्यास जी के द्वारा ही बद्री आश्रम में या बद्रीनाथ में दोस्तों षष्ठी लक्ष्य संहिता की भी रचना की गई थी। इसी के साथ साथ दोस्तों इसी षष्ठी लक्ष्य संहिता ग्रंथ में जो हमारा गढ़वाल क्षेत्र है या देवप्रयाग का क्षेत्र है जो गढ़वाल में स्थित है, उसे समस्त तीर्थों का शिरोमणि एवं समग्र पापों का विनाशक क्षेत्र भी कहा गया है। तो प्रश्न आपसे एग्जाम में दोस्तों बन सकता है कि किस ग्रंथ में देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि एवं समग्र पापों का विनाशक कहा गया है, तो षष्ठी लक्ष्य संहिता ग्रंथ में कहा गया है। अब दोस्तों आप लोगों से एक और प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जो हमारा स्कंद पुराण है, स्कंद पुराण की रचना किसने करी थी, ये इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। जबकि षष्ठी लक्ष्य संहिता की रचना किस किसने करी थी, महर्षि वेदव्यास जी ने करी थी, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों गढ़वाल क्षेत्र के लिए हमारा सप्त सिंधु देश शब्द का भी प्रयोग किया गया है, ठीक है। गढ़वाल क्षेत्र से ही संबंधित दोस्तों ऋग्वेद में जो हमारी सरस्वती नदी है उसका संबंध भी गढ़वाल क्षेत्र से माना जाता है, ठीक है। और गढ़वाल में हमारे कई सारे क्षेत्र हैं, आप लोगों को उनके बारे में पता ही है कि ऋग्वैदिक सिंधु अलकनंदा को कहा गया है गढ़वाल क्षेत्र के संबंध में ही, ठीक है। गंगा नदी को यहाँ पे महाभारत काल में त्रिपदगा कहा गया था, ठीक है। रघुवंश महाकाव्य में कालिदास ने गढ़वाल हिमालय हेतु गौरी गुरु शब्द का प्रयोग किया है। यह भी एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है दोस्तों कि रघुवंश महाकाव्य में कालिदास ने गढ़वाल हिमालय हेतु किस शब्द का प्रयोग किया है, गौरी गुरु शब्द का प्रयोग किया है। महाभारत के वन पर्व के अनुसार ऐसा वर्णन मिलता है कि गढ़वाल का जो ये क्षेत्र था यहाँ पे पुलिंद या या कुलिंद और किरात जातियों का आधिपत्य था और जो कुलिंद राजा या पुलिंद राजा यहाँ पे सुबाहु था उसकी राजधानी कहाँ थी, श्रीनगर में स्थित थी, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट्स मैं आपको दोस्तों गढ़वाल के संबंध में पहले भी बता चुका हूँ। आप अजय रावत वाली जो हमारी प्लेलिस्ट है डिटेल वाली वहां पर देखिएगा, उसका जो पार्ट थ्री है उसी में आपको ये गढ़वाल क्षेत्र और कुमाऊं क्षेत्र, इसका नामकरण कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, सारे फैक्ट आपको वहां पे मिल जाएंगे, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों गढ़वाल क्षेत्र का उल्लेख हमें किन किन पुस्तकों में मिलता है, अगर यह प्रश्न पूछा जाता है तो विनय पत्रिका में भी हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पता चलता है, ठीक है। अभिज्ञान शाकुंतलम जो रचना है कालिदास की, उसमें उसमें भी हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पता चलता है, ठीक है। रघुवंश काव्य में भी हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पता चलता है। जहांगीर नामा में भी हमें गढ़वाल क्षेत्र के बारे में पता चलता है दोस्तों। पृथ्वीराज रासो ग्रंथ में भी हमें गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन मिलता है और गढ़ राजवंश काव्य में भी हमें गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन देखने को मिलता है। तो पूरा पोस्टमार्टम हो गया यहाँ पे गढ़वाल क्षेत्र का मोटा मोटा, ठीक है। और बावन गढ़ों को जीतकर यह गढ़वाल नाम या गढ़वाल एक गढ़ किसने बनाया था दोस्तों, तो अजय पाल के द्वारा बनाया गया था। अजय पाल के द्वारा बावन गढ़ों को जीतकर यह गढ़वाल बनाया गया था। बावन गढ़ों को जीतकर एक गढ़ जिसे हम गढ़वाल कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में कल्याण सिंह रावत द्वारा मैती आंदोलन की शुरुआत किस स्थान से की गई थी? तो सबसे पहला पॉइंट तो दोस्तों यही आता है कि मैती आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी। किसी किसी किताब में 1995 उन्नीस सौ पचानवे है और किसी किसी किताब में दोस्तों 1996 उन्नीस सौ छियानवे है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने यह प्रश्न पहले पूछा हुआ था, जहां पे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने इसका आंसर उन्नीस सौ छियानवे दिया था। कब? जब हाईकोर्ट वाला एग्जाम पेपर हुआ था दोस्तों, एक बार डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाला दिसंबर 2019 में यह प्रश्न आयोग के द्वारा पूछा गया था कि मैती आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी, तो उन्नीस सौ छियानवे आंसर दिया गया था। जबकि लोक सेवा आयोग के द्वारा यह प्रश्न पूछा गया था, उसमें लोक सेवा आयोग ने आंसर दिया था 1995। तो आपको ये दोनों ही याद रखना है कि मैती आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ पचानवे या छियानवे में हुई थी, जो भी ऑप्शन में आएगा आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आयोग ने देखिए प्रश्न सीधे ही पूछ दिया है कि उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में कल्याण सिंह रावत द्वारा मैती आंदोलन की शुरुआत किस स्थान से की गई थी? तो ग्वालदम से की गई थी। कहां से दोस्तों? ग्वालदम से। तो मैती आंदोलन की शुरुआत कब से हुई थी? उन्नीस सौ पिचानवे से या उन्नीस सौ छियानवे से, जो भी ऑप्शन में आएगा, ठीक है। मैती आंदोलन के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? कल्याण सिंह रावत जी को मैती आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। मैती आंदोलन की शुरुआत किस स्थान से की गई थी दोस्तों? चमोली जनपद में स्थित ग्वालदम नामक स्थान से हमारा मैती आंदोलन की शुरुआत की गई थी। और ग्वालदम इंटर कॉलेज की छात्राओं के द्वारा जब वह वेदिनी बुग्याल के भ्रमण पर गए थे दोस्तों, वहां से इस आंदोलन की शुरुआत कल्याण सिंह रावत जी के द्वारा की गई थी। कल्याण सिंह रावत जी का मेन संबंध क्या है? ये दोस्तों एक टीचर है और टीचर होने के साथ साथ में ये क्या है, एक प्रसिद्ध पर्यावरणविद भी है और इनके द्वारा ही मैती आंदोलन शुरू किया गया था ग्वालदम से उन्नीस सौ पचानवे छियानवे में, ठीक है। और यह दोस्तों एक प्रसिद्ध वन संबंधी आंदोलन है। और मैती का अर्थ क्या होता है गढ़वाल क्षेत्र में? मैती का अर्थ गढ़वाल कुमाऊं में मायके से होता है, ठीक है। तो इस अनूठे आंदोलन को कल्याण सिंह रावत जी के द्वारा शुरू किया गया था उन्नीस सौ पचानवे में या उन्नीस सौ छियानवे में, दोनों ही याद रखना है आपको। और ग्वालदम इंटर कॉलेज की छात्राओं को शैक्षिक भ्रमण कार्यक्रम के दौरान वैदिनी बुग्याल से हमारा कल्याण सिंह रावत जी के द्वारा इस मैती आंदोलन को शुरू किया गया था, ठीक है। और ये मैती आंदोलन दोस्तों वर्तमान में गढ़वाल में कई मतलब बहुत ज़्यादा प्रचलित हो चुका है, क्योंकि गढ़वाल क्षेत्र में वर्तमान में जितने भी विवाह समारोह होते हैं तो वहां पर दोस्तों वर वधु द्वारा पौधा रोपने की एक व्यवस्था शुरू की गई है और ये मैती आंदोलन मतलब धीरे धीरे अपना प्रसार बढ़ा रहा है, ठीक है। पर्यावरण के लिए काफी अनुकूल यह मैती आंदोलन माना जाता है। और मैती आंदोलन में जो मैती संगठन होता है उसकी अध्यक्ष को क्या कहते हैं, उसकी अध्यक्षता को क्या कहते हैं? दीदी कहते हैं। क्या कहते हैं? दीदी कहते हैं। ये भी आपको डायरेक्टली नोट डाउन करना है। तो मैती आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? ग्वालदम से शुरू हुआ था, ग्वालदम चमोली से उन्नीस सौ पचानवे छियानवे में कल्याण सिंह रावत मैती जी के द्वारा। तो ये क्या था? एक प्रसिद्ध वन संबंधी आंदोलन था। इसी के साथ साथ दोस्तों कुछ हमारे वन्य संबंधी आंदोलन और हुए, जैसे कि क्या, झपटो छीनो आंदोलन। कौन सा? झपटो छीनो आंदोलन कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ अट्ठानवे में दोस्तों झपटो छीनो आंदोलन शुरू हुआ। किस राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है? तो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान से दोस्तों हमारा यह झपटो छीनो आंदोलन शुरू हुआ। मेनली चमोली जनपद से इसकी शुरुआत मानी जाती है और चमोली के साथ साथ ही टिहरी का कुछ क्षेत्र जैसे कि रैणी, लाता, तोलमा आदि गांवों की जनता के द्वारा यहाँ पर झपटो छीनो आंदोलन चलाया गया था। किस पार्क से संबंधित था? नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान से ही संबंधित था। और 21 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को दोस्तों हमारा यह झपटो छीनो आंदोलन को शुरू किया गया था, याद रखना है आपको, ठीक है। इसी के साथ साथ वन संबंधी आंदोलन में दोस्तों एक हमारा क्या था? रक्षा सूत्र आंदोलन। रक्षा सूत्र आंदोलन। और रक्षा सूत्र आंदोलन का संबंध किससे माना जाता है या रक्षा सूत्र आंदोलन के जनक के रूप में किसे जाना जाता है दोस्तों? तो सुरेश भाई, सुरेश भाई को रक्षा सूत्र आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। कब शुरू हुआ था ये रक्षा सूत्र आंदोलन? उन्नीस सौ चौरानवे में दोस्तों रक्षा सूत्र आंदोलन शुरू हुआ था। जो भी पेड़ काटे जाने थे तो पेड़ काटने के लिए वहां पे व्हाइट कलर का एक निशान लगाया जाता था, तो उसी व्हाइट कलर के निशान को रक्षा सूत्र के द्वारा बांधा गया था ताकि जो भी पेड़ काटने वाले हैं उन्हें यह पता ना चले कि यह कौन सा पेड़ हमें काटना है। तो इसी कारण यह रक्षा सूत्र आंदोलन शुरू किया गया था, जो कि वन संबंधी एक प्रसिद्ध आंदोलन है, ठीक है। इसी के साथ साथ में दोस्तों पानी राखो आंदोलन शुरू किया गया था।
पानी राखो आंदोलन, ठीक है। 1989 में पानी राखो आंदोलन दोस्तों सच्चिदानंद भारती जी के द्वारा शुरू किया गया था उफरैखाल पौड़ी गढ़वाल से, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक आंदोलन और हुआ था हमारा क्या, डुंगी पतौली आंदोलन, डुंगी पतौली आंदोलन, ठीक है। यह भी बांस के जंगलों को काटे जाने से ही संबंधित था और कहाँ से शुरू हुआ था, चमोली जनपद से यह शुरू हुआ था, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपसे प्रश्न यह पूछा जाता है चिपको आंदोलन जो कि सबसे प्रसिद्ध वन आंदोलन माना जाता है, कब शुरुआत हुई थी उसकी, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में इसकी शुरुआत मानी जाती है। कहीं कहीं आप उन्नीस सौ चौहत्तर भी देखेंगे क्योंकि जो चिपको आंदोलन की मूलतः घटना हुई थी वह उन्नीस सौ चौहत्तर में ही हुई थी। और ये चिपको आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी, यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों। तो चमोली से हमारा चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई थी, जो कि मैं कई बार आपको डिटेल्स में पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। और उत्तराखंड में वन संबंधी सबसे पहला आंदोलन कौन सा था दोस्तों, वह था रवाई आंदोलन। रवाई आंदोलन जिसे उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। रवाई आंदोलन, तिगड़ी आंदोलन या तिलाड़ी कांड के नाम से भी इसे जाना जाता है। कब हुआ था? 30 मई 1930 को यह तिलाड़ी कांड या रवाई आंदोलन हुआ था। 30 मई 1930 को, जिसे उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से भी जाना जाता है। तो इतने पॉइंट दोस्तों फिलहाल आप यहां से नोट डाउन कर लीजिएगा। तो वन संबंधी जो भी महत्वपूर्ण आंदोलन थे वो मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। और यहां से एक प्रश्न और दोस्तों कभी-कभी बन जाता है कि उत्तराखंड सर्वप्रथम बंद कब हुआ था, यानी कि पहली बार उत्तराखंड बंद कब हुआ था? तो फरवरी उन्नीस सौ अड़हत्तर में दोस्तों सबसे पहले या प्रथम बार क्या हुआ था, हमारा उत्तराखंड बंद हुआ था। तो इतना सारा फैक्ट दोस्तों आप कर लीजिएगा, एग्जाम में बहुत बार यह प्रश्न पूछे जा चुके हैं। यहाँ से जितने भी फैक्ट बताए ना, कोई भी ऐसा फैक्ट नहीं है जो एग्जाम में नहीं पूछा गया होगा, सब पूछे गए हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि महादेवी कन्या पाठशाला देहरादून की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? महादेवी पंत, महादेवी भटनागर, रामेश्वरी देवी जोशी या फिर महादेवी वर्मा। तो महादेवी कन्या पाठशाला की जो स्थापना दोस्तों की गई थी, कहाँ की गई थी? देहरादून में की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 15 सितंबर 1902 को की गई थी महादेवी कन्या पाठशाला की स्थापना, ठीक है। किसके द्वारा की गई थी? महादेवी भटनागर जी के द्वारा दोस्तों महादेवी कन्या पाठशाला की शुरुआत की गई थी, या महादेवी कन्या पाठशाला की शुरुआत मतलब स्थापना की गई थी कब? 15 सितंबर 1902, ठीक है, 15 सितंबर 1902। ये आपको डायरेक्टली दोस्तों याद रखने, देहरादून में इसकी शुरुआत की गई थी। फिर 1902 के बाद में 1961 में इसे आगरा, उन्नीस सौ सड़सठ में इसे मेरठ तथा उन्नीस सौ चौहत्तर में इसे गढ़वाल विश्वविद्यालय से भी संबंधित किया गया था। और यह जो हमारा महादेवी कन्या पाठशाला है, यह कन्याओं की संप्रति से संबंधित एक विश्वविद्यालय के रूप में भी या महाविद्यालय के रूप में भी जाना जाता है। तो महादेवी कन्या पाठशाला देहरादून की स्थापना किसने? महादेवी भटनागर ने करी थी। कब? 1902 में, ठीक है। कब? 1902 में, ठीक है। ये पॉइंट दोस्तों आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। इसी के साथ में दोस्तों एक हमारा अगर हम विद्यालय की बात करें तो क्या दयानंद ब्रजेंद्र स्वरूप स्नातकोत्तर महाविद्यालय, याद रखना है दोस्तों, क्या दयानंद ब्रजेंद्र स्वरूप स्नातकोत्तर महाविद्यालय कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? जुलाई 1961 में दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। कब? जुलाई 1961 में। क्या? दयानंद ब्रजेंद्र स्वरूप स्नातकोत्तर महाविद्यालय देहरादून, ठीक है। और दयानंद सरस्वती के के आदर्शों पर ही जुलाई उन्नीस सौ इकसठ में इसे शुरू किया गया था। किसके द्वारा, मतलब किस शिक्षाविद को यह समर्पित है? तो दयानंद ब्रजेंद्र स्वरूप को यह समर्पित माना जाता है। उन्नीस सौ इकसठ में दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। इसी के साथ साथ में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की शुरुआत कब से हुई थी दोस्तों, या स्थापना कब हुई थी गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की? चार मार्च उन्नीस सौ दो को हरिद्वार में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना स्वामी श्रद्धानंद जी के द्वारा की जाती है, ठीक है। इसी के साथ साथ एक और महाविद्यालय दोस्तों क्या, दयानंद एंग्लो वैदिक, एंग्लो वैदिक स्नातकोत्तर महाविद्यालय, दयानंद एंग्लो वैदिक स्नातकोत्तर महाविद्यालय कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ बयानवे में दोस्तों इसकी स्थापना मूलतः हमारा की गई थी। कब? अठारह सौ बयानवे में दयानंद एंग्लो वैदिक स्नातकोत्तर महाविद्यालय देहरादून की, ठीक है। और ये आर्य समाज का जो उत्तराखंड में योगदान है उससे संबंधित हमारे ये कुछ महाविद्यालय हैं जो कि एग्जाम में काफी बार पूछे गए हैं। यह प्रश्न जो महादेवी कन्या पाठशाला देहरादून वाला है, एक बार पहले भी लोक सेवा आयोग के द्वारा पूछा जा चुका था। महादेवी भटनागर जी के द्वारा उन्नीस सौ दो में इसकी स्थापना देहरादून में की गई थी, याद रखना है दोस्तों आपको, ठीक है। और भी कई सारी चीजें इसमें दोस्तों हैं हमारे विद्यापीठों से लेकर या जो भी हमारे शिक्षा केंद्र थे उनके बारे में हम कभी बाद में बात कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना चार मार्च दो हज़ार दो हरिद्वार में, ठीक है। वैसे उन्नीस सौ में गुजरांवाला पंजाब में इसकी स्थापना कर दी जाती है, लेकिन हरिद्वार इसे उन्नीस सौ दो में लाया जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ एक और एक दो प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्थापना और गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना, दोनों विश्वविद्यालयों की स्थापना ही कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। इसी के साथ साथ एक और प्रश्न दोस्तों यहाँ से जो इंपोर्टेंट बनता है वो है गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय, जो कि कहाँ स्थित है? पंतनगर में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई थी? सत्रह नवंबर उन्नीस सौ साठ को जीबी पंत, गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर की स्थापना हुई थी। एग्जाम में बहुत बार दोस्तों यह प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। ऐसे प्रश्न आपसे बन जाएगा, वन अनुसंधान संस्थान, वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब की गई थी और कहाँ पे की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में दोस्तों वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना एज ए विश्वविद्यालय के रूप में की गई थी। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। वन अनुसंधान संस्थान विश्वविद्यालय आप ये कह सकते हैं इसको, ठीक है। इसी के साथ साथ में F R I forest research institute of India, ठीक है, की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ छह में इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? एफ आर आई की, forest research institute of India, ठीक है। तो ये इस, कुछ प्रकार ऐसे प्रश्न हैं दोस्तों जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते रहे हैं, ठीक है, और आगे भी आपसे पूछे जा सकते हैं। अब एक प्रश्न दोस्तों मैं आपसे यहाँ से पूछना चाह रहा हूँ कि हिमालयन विश्वविद्यालय देहरादून की स्थापना कब हुई थी? कमेंट बॉक्स में बताना है आपको क्या, हिमालयन विश्वविद्यालय देहरादून की स्थापना कब हुई थी? अगर आपको इसके ऑप्शन बनाते हैं तो ऑप्शन भी बता देता हूँ, दो हज़ार एक, दो हज़ार बारह, दो हज़ार दस या फिर इनमें दो हज़ार नौ या फिर आ जाएगा इनमें से कोई नहीं नोटा, ठीक है। इसका आंसर आपको देना है दोस्तों क्या कि हिमालयन जो हमारा विश्वविद्यालय देहरादून है उसकी स्थापना कब की गई थी। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि बायोडीजल हेतु उत्तराखंड राज्य में किसकी खेती की जाती है? तो बायोडीजल होता है दोस्तों उत्तराखंड राज्य में किसकी खेती की जाती है? जेट्रोफा पौधे की खेती की जाती है। किसकी? जेट्रोफा पौधे की। किसके? बायोडीजल के उत्पादन हेतु, ठीक है। तो अगर आप उत्तराखंड में वन वाला लेसन पढ़ेंगे, जड़ी बूटी संग्रहण शोध के बारे में जहां पे लिखा गया, तो वहां पे लाइन दोस्तों डायरेक्टली लिखी गई है परीक्षा वाणी में कि बायोडीजल हेतु उत्तराखंड राज्य में किसकी खेती की जाती है? जेट्रोफा की खेती की जाती है। वहीं दोस्तों आपसे अगर पूछा जाएगा कि उत्तराखंड में या कुमाऊं में सर्वप्रथम किसकी खेती की शुरू की गई थी, ठीक है। तो सर्वप्रथम दोस्तों 1903 में किसकी, बेलाडोना, बेलाडोना की खेती शुरू की गई थी। कब? 1903 में। याद रखना दोस्तों आपको कि उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं क्षेत्र में सर्वप्रथम 1903 में उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश कृषि निदेशालय के निर्देशन में बेलाडोना की खेती शुरू की गई थी। और यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कुमाऊं क्षेत्र में या राज्य में सबसे पहले किसकी खेती शुरू की गई थी, तो बेलाडोना की खेती शुरू की गई थी, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों जैट्रोफा की खेती भी की जाती है। किस लिए की जाती है दोस्तों जैट्रोफा की खेती? बायोडीजल हेतु की जाती है, ठीक है। बायोडीजल प्राप्त करने हेतु हमारा जैट्रोफा की खेती की जाती है। और उत्तराखंड में दोस्तों कई सारी अन्य जो हमारी वनस्पतियां हैं उनकी खेती की जाती है अलग अलग कामों से, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा धुनेर, धुनेर की खेती क्यों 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 की जाती है दोस्तों? कैंसर के इलाज के लिए, ठीक है। कैंसर के इलाज के लिए यहाँ पे उत्तराखंड में धुनेर की खेती भी की जाती है। और धुनेर से ही हमें क्या टैक्सोल नामक रसायन भी प्राप्त होता है। ये दोनों ही प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं कि टैक्सोल नामक रसायन किस जड़ी बूटी से प्राप्त होता है, तो धुनेर से, या किस औषधि से प्राप्त होता है, किस वृक्ष, क्या किस पौधे से प्राप्त होता है, तो धुनेर के वृक्ष से हमारा टैक्सोल नामक रसायन प्राप्त होता है, जो कि कैंसर के इलाज के लिए उपयोगी माना जाता है, ठीक है। इसी के साथ में दोस्तों अमेस, अमेस या हिप्पोपी, दोनों एक ही नाम है, अमेस या हिप्पोपी पौधे की भी यहाँ पे खेती की जाती है। क्यों की जाती है दोस्तों? क्योंकि इसमें कैल्शियम, फास्फोरस और लौह तत्व भी मिलते हैं और दवा से लेकर सौंदर्य प्रशासन तक हमारा इसका कार्य किया जाता है, मतलब इसका प्रयोग किया जाता है। इसी के साथ साथ दोस्तों उत्तराखंड में किलमोड़ा की कृषि भी की जाती है, किलमोड़ा की खेती भी की जाती है, किलमोड़ा पौधे की, जिसे दारू हरिद्रा या जरिस्क भी कहते हैं, ठीक है। और मुख्यतः दोस्तों इससे हमें कौन सा एसिड प्राप्त होता है, तो बारबेरियन हाइड्रोक्लोराइड इससे हमें प्राप्त होता है, जो कि आंखों के उपचार के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। तो किलमोड़ा जिसे दारू हरिद्रा या जरिस्क भी कहते हैं, यह क्या एक शीतोष्ण पौधा होता है जिससे कौन सा एसिड हमें प्राप्त होता है, तो बारबेरियन हाइड्रोक्लोराइड हमें इससे प्राप्त होता है, जो कि आंखों के रोग के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ पीलिया के उपचार में भी दोस्तों हमारा किलमोड़ा का प्रयोग किया जाता है। इसी के साथ में उत्तराखंड में कई सारी हमारी अन्य पौधे होते हैं, जैसे कि झूला हो गया, ब्राह्मी हो गया, गिंगारू हो गया, सीकाकाई हो गया, भीमल हो गया, बिच्छू कंडाली हो गया, भैंकल हो गया। इस प्रकार के जो अलग अलग औषधियां होती हैं, इससे अलग अलग प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो कि आपको याद रखने हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताएं, मैं ये सोच रहा हूं कि जैसे छोटे छोटे टॉपिक है ना कि उत्तराखंड में वन संबंधी आंदोलन, उत्तराखंड में वो जो वन संबंधी औषधियां हैं, उत्तराखंड के राष्ट्रीय पार्क हैं, उत्तराखंड के वन्य जीव विहार हैं, उत्तराखंड के जो प्रमुख किले हैं, प्रमुख मेले हैं, इनके ऊपर क्यों ना छोटी छोटी दस दस मिनट की वीडियो आपको एक एक दिन में दे दूं, ताकि आपका अच्छा खासा रिवीजन भी हो जाए और आपकी पढ़ाई भी हो जाए, ठीक है। तो अगर आपके कमेंट अच्छे खासे आएंगे, आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करेंगे, तो मैं दस दस मिनट की वीडियो आपको प्रोवाइड करा दूंगा। छोटी छोटी वीडियोज होंगी जो कि आपकी रिवीजन की दृष्टि से और एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से खाली इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट हम उसमें बात करेंगे, जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा अगर इसको करना होगा तो, ठीक है।
क्योंकि देखिए आप पोस्टमार्टम क्लास में यार अगर मैं एक ही क्वेश्चन में दोस्तों आपको पढ़ाने चल, चले गया ना तो आधे से एक घंटा हमारा वहीं पे गुजर जाना है, ठीक है। तो इसलिए मैं कोशिश अपनी पूरी करता हूं कि आपको यहाँ पे भी कराया जाए और वैसे तो मैं आपको करा ही देता हूं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, चंदवंश का वह शासक जो मुगल बादशाह अकबर का समकालीन था, कौन था दोस्तों? आप सभी लोगों को पता होगा इसका आंसर क्या, रुद्रचंद, ठीक है। क्योंकि रुद्रचंद ही अकबर से मुलाकात करने जाता है और रुद्रचंद और अकबर की मुलाकात कहां पर होती है दोस्तों? ये होती है लाहौर में। कहां पे होती है? लाहौर में होती है। कब होती है? 1588 में अकबर और और रुद्रचंद की मुलाकात दोस्तों लाहौर में होती है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? रुद्रचंद हो जाएगा, ठीक है। अब रुद्रचंद का उल्लेख हमें किसमें मिलता है दोस्तों? अकबरनामा में भी हमें रुद्रचंद का उल्लेख मिलता है। किसमें? अकबरनामा ग्रंथ में। तो चलिए रुद्रचंद का दोबारा से आज पोस्टमार्टम कर देते हैं, बहुत पहले किया था हमने, आज दोबारा कर देते हैं, ठीक है। रुद्रचंद चंद राजवंश के एक शक्तिशाली शासक के रूप में इसे जाना जाता है, जो कि किसका पुत्र था? बालो कल्याण चंद का यह पुत्र था। रुद्रचंद 1565 से लेकर के दोस्तों पंद्रह सौ सत्तानवे तक चंद राजवंश की गद्दी पर बैठता है और 1565 में यह शासक बनता है, ठीक है। रुद्रचंद चंद राजवंश का कौन सा शासक था? तो रुद्रचंद दोस्तों चंद राजवंश का पैंतालीसवां शासक था। देखिए दोस्तों तीन शासक आपको जरूर याद रखने हैं। चंद राजवंश का तैंतालीसवां, चंद राजवंश का संस्थापक कौन था? सोमचंद था, ठीक है। सोमचंद चंद राजवंश का संस्थापक था। चंद राजवंश का तैंतालीसवां शासक कौन था दोस्तों? वो था भीष्मचंद, ठीक है। चंद राजवंश का जो चौवालीसवां शासक था वो कौन था? बालो कल्याण चंद था चौवालीसवां शासक। और चंद राजवंश का पचपन, पैंतालीसवां, सॉरी, पैंतालीसवां शासक कौन था? वह था रुद्रचंद, ठीक है, जो कि पंद्रह सौ पैंसठ में राजगद्दी पर बैठता है, ठीक है। और इस रुद्रचंद का वर्णन हमें किसमें मिलता है? आईने अकबरी या अकबरनामा में हमें अकबर और रुद्रचंद के संबंधों के बारे में पता चलता है, इसमें आईने अकबरी ग्रंथ में या अकबरनामा ग्रंथ में। अब रुद्रचंद से संबंधित कुछ फैक्टों के बारे में दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि रुद्रचंद के द्वारा रुद्रपुर नगर की स्थापना की गई थी। किसकी? रुद्रपुर नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? रुद्रचंद के द्वारा की गई थी, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि दिल्ली के मुगल बादशाह अकबर के समकालीन शासक कौन था? वह था रुद्रचंद। अजय रावत में डायरेक्टली ये लाइन दी गई है, ठीक है। ऐसी एक प्रश्न बनता है दोस्तों कि आईने अकबरी में कुमाऊं सूबे को या कुमाऊं सरकार को किस सूबे के अंतर्गत दर्शाया गया है? तो आईने अकबरी में जो कुमाऊं था इसको दिल्ली सूबे के अंतर्गत दर्शाया गया है और यह प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। इसी के साथ अगला प्रश्न हमारा ये बनता है दोस्तों कि किसके समय पर हुसैन खां टुकड़िया ने कुमाऊं पर आक्रमण किया? तो रुद्रचंद के समय पर ही दोस्तों हुसैन खां टुकड़िया ने कुमाऊं पर आक्रमण किया और हुसैन खां टुकड़िया और रुद्रचंद के मध्य में दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ था? इक्फा युद्ध हुआ था। किसके मध्य में? रुद्रचंद और हुसैन खां टुकड़िया के मध्य में इक्फा युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पचहत्तर में। और इस इक्फा युद्ध में रुद्रचंद ने हुसैन खां टुकड़िया को पराजित कर दिया था, जिसके बाद अकबर रुद्रचंद से काफी प्रभावित हुआ था क्योंकि हुसैन खां टुकड़िया उसके एक प्रबल सेनापति के रूप में जाना जाता था। तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं कि चंद वंश का वह शासक जो मुगल बादशाह के समकालीन था कौन? रुद्रचंद। और कुमाऊं पर सर्वप्रथम मुगल आक्रमण कब हुआ? यह प्रश्न भी इंपोर्टेंट है दोस्तों कि कुमाऊं पर सर्वप्रथम मुगल आक्रमण कब हुआ? पंद्रह सौ अड़सठ में कुमाऊं पर सर्वप्रथम मुगल आक्रमण होता है, रुद्रचंद के समय पर ही होता है, ठीक है। इसी के बाद में रुद्रचंद और फिर अकबर की भी भेंट हो जाती है और ये एक दूसरे के समकालीन भी माने जाते हैं। इसी के साथ दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि मुगल बादशाह अकबर और रुद्रचंद की मुलाकात कहां पर हुई थी? ये पॉइंट दोस्तों लाहौर में इनकी मुलाकात हुई थी। कब? पंद्रह सौ अट्ठासी में इनकी लाहौर में मुलाकात हुई थी। और इससे संबंधित प्रश्न दोस्तों एक इंपॉर्टेंट है कि रुद्रचंद अकबर से मिलने लेके गया था क्या? नौ तिब्बती याग लेके गया था, झुप्पू, कस्तूरी मृग, हिरन की खालें आदि लेकर ये अकबर से भेंट करने गया था, ठीक है। और अकबर के द्वारा इसे चौरासी माल का परगना फरमार के स्वरूप दिया गया था और अकबर के द्वारा ही रुद्रचंद को जमींदार की उपाधि भी दी गई थी, ठीक है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम चंदवंशी शासक कौन था या अकबर के दरबार में जाने वाला प्रथम चंदवंशी शासक कौन था, तो वह भी दोस्तों रुद्रचंद ही हो जाएगा। और रुद्रचंद ने ही दोस्तों अकबर की तरफ से नागौर के युद्ध में भी भाग लिया था। किस अकबर की तरफ से इसने नागौर के युद्ध में भाग लिया था और नागौर के युद्ध में इसने अदम्य साहस और वीरता का अपना प्रमाण दिया था, जिससे अकबर इससे बहुत प्रभावित होता है, इसे जमींदार की उपाधि देता है और अकबर ही इसे चौरासी माल का परगना जो हमारा तराई भाबर वाला क्षेत्र है उसे भी दान स्वरूप दे देता है, ठीक है। और अकबर से मिलने रुद्रचंद तिब्बती याग, झुप्पू, कस्तूरी मृग ये सब कुछ लेकर जाता है, ठीक है। अकबर के द्वारा ही चौरासी माल प्रज्ञा या नौलखिया माल प्रज्ञा रुद्रचंद को धर्म स्वरूप दे दिया जाता है, ठीक है। चौरासी माल प्रज्ञा की उपाधि भी दोस्तों किसको दी गई है? रुद्रचंद को ही दी गई है, ठीक है। रुद्रचंद का पुरोहित कौन था दोस्तों? रुद्रचंद का पुरोहित था बीरबल। बीरबल दोस्तों जो अकबर का दरबारी रत्नों में से नौ नौ रत्नों में से एक माना जाता है बीरबल, ठीक है। तो बीरबल ही अकबर के पुरोहित के रूप में भी जाने जा, सॉरी रुद्रचंद के पुरोहित के रूप में जाने जाते हैं। और ऐसा माना जाता है कि रुद्रचंद और बीरबल दोनों एक दूसरे के काफी करीब थे। इसी के साथ साथ में दोस्तों रुद्रचंद को एक मतलब प्रसिद्ध धार्मिक व्यक्ति के रूप में या धार्मिक राजा के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों, क्योंकि रुद्रचंद के द्वारा कई ग्रंथों की रचना की गई थी, ठीक है। जैसे कि त्रिवैणिक धर्म निर्णय, क्या त्रिवैणिक धर्म निर्णय पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? रुद्रचंद के द्वारा त्रिवैणिक धर्म निर्णय पुस्तक लिखी गई थी, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों शैन शास्त्र पुस्तक, शैन शास्त्र पुस्तक भी किसके द्वारा? रुद्रचंद के द्वारा ही लिखी गई थी, ठीक है। ऊषा रुद्र गोदरिया, ऊषा रुद्र गोदया पुस्तक भी किसके द्वारा लिखी गई थी? रुद्रचंद के द्वारा ही लिखी गई थी। ययाति चरित्रम पुस्तक, ययाति चरित्रम पुस्तक भी रुद्रचंद के द्वारा ही लिखी गई थी और सैनिक शास्त्र ग्रंथ भी रुद्रचंद के द्वारा ही लिखा गया था, तो इसे एक धार्मिक राजा के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। रुद्रचंद के द्वारा ही दोस्तों गुरु, पुरोहित, वैद्य, सईस, राजको, राजचेली या प्रहरी, बाजदार, बजनिया, टमटा आदि लोगों के लिए अलग अलग पद निर्धारित किए गए, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों इन्होंने रुद्रचंद के द्वारा ही जो हमारा वैज्ञानिक आधार पर मुख्यतः ताम्रपत्रों का संपादन भी करवाया गया, जो किया नित्यानंद मिश्र जी के द्वारा, ठीक है। रुद्रचंद के द्वारा ही दोस्तों ब्राह्मणों के अलग अलग वर्ग बनाए गए, ठीक है। ब्राह्मणों के अलग अलग वर्ग बनाए गए या ब्राह्मणों के संबंधित नियम बनाए गए, जैसे कि चौथानी ब्राह्मण, तिथानी ब्राह्मण, पितलिया ब्राह्मण और ओली ब्राह्मण, ठीक है। रुद्रचंद का एक प्रसिद्ध युद्ध है दोस्तों, कौन सा? ग्वालदम का युद्ध। ग्वालदम का युद्ध किस किस के मध्य में हुआ था? पंद्रह सौ इक्यानवे में दोस्तों रुद्रचंद और बलभद्र शाह के मध्य में यह ग्वालदम का युद्ध हुआ था, जिसे बधानगढ़ का युद्ध भी कहते हैं, जिसमें रुद्रचंद का एक प्रसिद्ध सेनापति पुरुषुपंत माना जा, मारा जाता है। पुरुषुपंत या पुरुखुपंत मारा जाता है। तो ग्वालदम का युद्ध बधानगढ़ का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है। और कौन मारा जाता है? रुद्रचंद और बलभद्र शाह के मध्य में होता है, जिसमें पुरुषुपंत मारा जाता है और पुरुषुपंत की मृत्यु के साथ ही यहाँ पे रुद्रचंद इस युद्ध को हार जाता है, ठीक है। फिर पंद्रह सौ बयानवे में दोस्तों एक युद्ध और होता है रुद्रचंद का, कौन सा? बैजनाथ का युद्ध।
बैजनाथ का युद्ध दोस्तों पंद्रह में होता है, जिसमें रुद्रचंद कत्यूरी राजा सुखाल देव को हरा देता है और बागेश्वर स्थित बैजनाथ की कत्यूरी घाटी में पूर्णतः अपना अधिकार कर लेता है। तो पंद्रह में रुद्रचंद्र बागेश्वर को जीत जाता है। चौथानी ब्राह्मणों की नियुक्ति किसने करी सबसे पहले? सोमचंद ने करी। और चौथानी ब्राह्मणों की पुनर्नियुक्ति किसने करी दोस्तों? वह रुद्रचंद के द्वारा की गई थी, ठीक है। रुद्रचंद ने ही दोस्तों जनता को उनके कार्यों के अनुसार अलग अलग वर्गों में भी विभाजित किया था, ठीक है। मल्ला महल का किला अल्मोड़ा में जो स्थित है, क्या मल्ला महल का किला किसने बनाया दोस्तों? रुद्रचंद के द्वारा अल्मोड़ा में, सॉरी हाँ, अल्मोड़ा में मल्ला महल का किला भी बनाया गया था, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों रुद्रचंद के द्वारा सीराकोट युद्ध भी जीता गया, ठीक है। सीरा को जीता गया, सोर को जीता गया, ठीक है। सीरा और सोर क्षेत्र को इसने जीता, ठीक है। और सेनापति इसका कौन था इस टाइम पे? पुरखोपंथी सेनापति था, ठीक है। अस्कोट पर शासन करने वाले प्रथम शासक के रूप में भी रुद्रचंद को ही जाना जाता है, ठीक है। रुद्रचंद के द्वारा ही दोस्तों थाली बजाने पर या ओले पड़ने पर थाली बजाकर सभी को सतर्क करने के लिए ओली ब्राह्मणों का वर्ग भी रुद्रचंद के द्वारा ही बनाया गया था, ठीक है। छोड़े या छोड़ियों की नियुक्ति इसके द्वारा कराई गई, ठीक है। और भूमि दस्तावेज इसके द्वारा लोगों को दान में दिए गए। और भी दोस्तों कई सारे जो रुद्रचंद से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीजें थी वो हम कभी बाद में बात करेंगे, लेकिन फिलहाल आज मैंने आपको जितने भी चीजें या पॉइंट ऑफ व्यू या पॉइंट बताए हुए हैं रुद्रचंद से संबंधित सभी प्रश्न एग्जाम में कभी ना कभी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। और अनाज का छवा भाग गाँव से वसूल कर राज दरबार में लाने के लिए इसने कैनी खसों का कार्य निर्धारण भी किया था और भी कई सारे कार्य रुद्रचंद के द्वारा निर्धारित किए गए थे। इसी कारण इसे चंद्र राजवंश के एक शक्तिशाली शासक के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो रुद्रचंद याद रखना है। रुद्रपुर नगर की स्थापना भी कौन करता है? रुद्रचंद ही करता है। प्रथम मुगल आक्रमण भी इसके समय पर ही होता है। कब होता है? पंद्रह सौ अड़सठ में होता है, ठीक है। पंद्रह सौ अट्ठासी में लाहौर में अकबर से मिलने भी जाता है तिब्बती आग झुप्पू उप्पू लेकर। तो इतनी सारी चीजें दोस्तों आपको याद रखनी है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। फिर इसका पुत्र होता है दोस्तों कौन सा? छियालीसवां शासक जो चंद्र राजवंश का होता है, कौन होता है वो? लक्ष्मी चंद छियालीसवां शासक होता है, जिसे लखुली बिराली भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से सर जॉर्ज एवरेस्ट हाउस कहाँ स्थित है? ठीक है, तो मसूरी में दोस्तों जॉर्ज एवरेस्ट हाउस स्थित है, कहाँ पे? मसूरी में, ठीक है, याद रखना है आपको, ठीक है। अब मसूरी दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो मसूरी से पहले एक चीज और बताना चाहता हूँ आपको, Abbott Mount, Abbott Mount house कहाँ स्थित है? एबट माउंट कहाँ स्थित है उत्तराखंड में? तो ये चंपावत जनपद में स्थित है एबट माउंट, एग्जाम में पूछा गया है। और जॉर्ज एवरेस्ट हाउस कहाँ स्थित है दोस्तों? यह मसूरी में स्थित है। अब मसूरी दोस्तों बहुत फेमस है, मसूरी में कई सारे दर्शनीय स्थल हैं, जैसे कि क्या, हैप्पी वैली, हैप्पी वैली कहाँ स्थित है? मसूरी में ही स्थित है, ठीक है। और हैप्पी वैली के आसपास के क्षेत्र में ही या मसूरी में ही दोस्तों क्या होता है, विंटर लाइन कार्निवाल का आयोजन होता है, ठीक है। मसूरी में ही स्थित है क्या दोस्तों क्या, हार्डी जलप्रपात, हार्डी जलप्रपात और भट्टा जलप्रपात, हार्डी जलप्रपात और भट्टा जलप्रपात दोस्तों हमारी कहाँ स्थित है? मसूरी में ही स्थित है। ग्लोगी जल विद्युत परियोजना भट्टा फॉल पर ही है दोस्तों ग्लोगी जल विद्युत परियोजना, जो कि उत्तराखंड की सबसे पहली जल विद्युत परियोजना मानी जाती है और यह भी मसूरी में ही स्थित है, ठीक है। मसूरी में ही दोस्तों क्या है, कैमल्स बैक नामक पहाड़ी है। आप देखिए ये कैमल्स बैक ना नैनीताल में भी है और मसूरी में भी है, क्या कैमल्स बैक नामक पहाड़ी कहाँ पे, मसूरी में भी है, ठीक है। झड़ी पानी फॉल भी हमारा कहाँ स्थित है, मसूरी में ही स्थित है। लंडौर बाजार, लंडौर बाजार भी दोस्तों कहाँ स्थित है? मसूरी में स्थित है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों क्या क्लाउड्स एंड, क्या क्लाउड्स एंड का बंगला ये भी कहाँ स्थित है? मसूरी में ही स्थित है, ठीक है। मसूरी में ही दोस्तों क्या है? ज्वालाजी मंदिर स्थित है। ज्वालाजी मंदिर बहुत महत्वपूर्ण एग्जाम में बहुत बार पूछा गया, ठीक है। संतरा देवी मंदिर, संतरा देवी मंदिर भी कहाँ स्थित है? मसूरी में ही स्थित है, मसूरी के आसपास में ही स्थित है, ठीक है। बाकी जॉर्ज एवरेस्ट हाउस दोस्तों हमारा मसूरी में ही स्थित है, ठीक है। गनहिल नामक पहाड़ी, गनहिल पहाड़ी दोस्तों कहाँ स्थित है? मसूरी में स्थित है। लाल टिब्बा नामक पहाड़ी भी मसूरी के पास में ही पड़ती है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाता है कैंपटी फॉल, कैंपटी फॉल जलप्रपात, यह भी मसूरी के पास में ही स्थित है। लेकिन अगर जनपद पूछेगा कैंपटी फॉल जलप्रपात का तो ये टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है। मसूरी को ही पहाड़ों की रानी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। गंगोत्री यमुनोत्री के प्रवेश द्वार के रूप में भी मसूरी को ही जाना जाता है। मसूरी शहर के संस्थापक कैप्टन यंग थे, 1825 या 27 में इनके द्वारा मसूरी की स्थापना की गई थी, ठीक है। इसी के साथ मसूरी को सुदर्शन शाह के द्वारा 1820 में बेचा गया था, ठीक है। मसूरी का जो नामकरण है वह मसूर की खेती या मसूर का जो पौधा होता है ना, मसूर की दाल आप लोगों ने खाई होगी, तो मसूर पौधे के नाम पर ही हमारा मसूरी का नाम पड़ा था, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। मसूरी की पहली इमारत मलिंगार होटल थी, कौन सी? मलिंगार होटल, ठीक है। मसूरी में ही क्या दोस्तों क्राइस्ट चर्च है, क्या क्राइस्ट चर्च कहाँ स्थित है? मसूरी में स्थित है, जिसकी स्थापना 1836 में कैप्टन रैनी टेलर के द्वारा की गई थी, ठीक है। मसूरी में की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों? लाल टिब्बा है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। मसूरी रोपवे का निर्माण 1970 में हुआ था, ठीक है। मसूरी में ही क्या स्थित है दोस्तों? लाइब्रेरी है। तो मसूरी लाइब्रेरी का स्थापना कब हुई थी? 1843 में हमारी मसूरी लाइब्रेरी की स्थापना होती है, कब? 1843 में। मसूरी में ही दोस्तों हमारा क्या है? लाल बहादुर शास्त्री प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी स्थित है। मसूरी में ही हमारा उत्तराखंड प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी स्थित है। मसूरी में ही दोस्तों हमारा Convent of Jesus and Mary school स्थित है। मसूरी में ही एवरेस्ट के द्वारा बनाई गई कोठी दी पार्क नाम से स्थित है, जो एवरेस्ट हाउस हम कहते हैं ना, जॉर्ज एवरेस्ट हाउस, तो इसके ही पास में दोस्तों दी पार्क नाम से एक कोठी भी एवरेस्ट के द्वारा बनाई गई थी, ठीक है। मसूरी में ही दोस्तों कंपनी गार्डन या म्यूनिसिपल गार्डन भी स्थित है, ठीक है। मसूरी में ही इंटरनेशनल स्कूल भी स्थित है, ठीक है। और मसूरी में ही सेंट जॉर्ज विद्यालय स्थित है। मसूरी में ही हमारा मॉम संग्रहालय भी मसूरी में ही स्थित है। ये सारे फैक्ट आपको मसूरी से संबंधित याद रखने हैं। और मसूरी से ही दोस्तों उत्तराखंड का सबसे पहला समाचार पत्र 1842 में द हिल्स का संपादन किया गया था। ये सारे फैक्ट दोस्तों आप लोग याद रखिएगा। और उत्तराखंड की सबसे पहली नगरपालिका मसूरी नगरपालिका की स्थापना भी अठारह में ही हुई थी। तो मसूरी का पूरा पोस्टमार्टम हमने कर लिया है, जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ से पूछे जा सकते थे। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि निम्नलिखित में से उत्तराखंड के किस जिले में नारायण आश्रम स्थित है? तो नारायण आश्रम कहाँ स्थित है दोस्तों? यह पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। क्या? नारायण आश्रम, ठीक है। और पिथौरागढ़ जनपद के धारचूला नामक स्थान पर, धारचूला से थोड़ा सा ऊपर को जाके हमारा नारायण आश्रम स्थित है। क्या? धारचूला नामक स्थान पर क्या नारायण आश्रम। और इस नारायण आश्रम की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो 26 मार्च 1936, 26 मार्च 1936 को दोस्तों नारायण आश्रम की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? स्वामी नारायण स्वामी नारायण स्वामी जी के द्वारा ही नारायण आश्रम की स्थापना की गई थी। और इन्हीं नारायण स्वामी जी को मौनी बाबा भी कहा जाता है, ठीक है। तो नारायण आश्रम कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। पिथौरागढ़ जनपद के धारचूला के पास में स्थित है, सोसा नामक गांव के ऊपर में। और छब्बीस मार्च उन्नीस सौ छत्तीस को इसकी स्थापना की गई थी नारायण आश्रम की। किसके द्वारा? नारायण स्वामी जी के द्वारा की गई थी, ठीक है।
ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं, ठीक है। और कैलाश मानसरोवर यात्रा के बीच में भी शायद ये हमारा नारायण आश्रम कहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब पिथौरागढ़ जनपद की बात आई हुई है तो पिथौरागढ़ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। पिथौरागढ़ जनपद की स्थापना कब हुई दोस्तों? चौबीस फरवरी, चौबीस फरवरी 1960 को हमारा पिथौरागढ़ जनपद की स्थापना हुई थी। तो पिथौरागढ़ जनपद स्थापना दिवस 24 फरवरी को ही मनाया जाता है, ठीक है। कैलाश मानसरोवर यात्रा कहाँ से होकर गुजरती है दोस्तों? पिथौरागढ़ से होकर ही गुजरती है, ठीक है। पिथौरागढ़ में स्थित है दोस्तों क्या? पार्वती ताल। पार्वती ताल कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ में ही स्थित है, ठीक है। मुंशियारी, जिसे जौहार घाटी का प्रवेश द्वार कहा जाता है, ठीक है, यह भी पिथौरागढ़ जनपद में ही स्थित है, ठीक है। डीडी हाट नामक स्थान दोस्तों, जिससे अभी हाल ही में जिला बनाने की बात की गई है, अरविंद केजरीवाल के द्वारा घोषणा की गई है कि अगर उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी की शुरुआत सरकार आती है तो डीडी हाट को जिला बना दिया जाएगा। तो ये डीडी हाट जो है यह भी हमारा कहाँ? पिथौरागढ़ जनपद में ही स्थित है। दिगतड़ा नामक पहाड़ी पर यह हमारा डीडी हाट स्थित है, ठीक है। नारायण नगर हमारा यहीं स्थित है दोस्तों, डीडी हाट के आसपास में, ठीक है। इसी के साथ में बिरथी फॉल, खलिया टॉप, यह सभी हमारा मुंशियारी के पास में पिथौरागढ़ जनपद में ही स्थित है, ठीक है। पिथौरागढ़ को दोस्तों पिठारीगढ़ या पठारीगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। लंदन फोर्ट का किला भी हमारा पिथौरागढ़ में ही स्थित है, लंदन फोर्ट का किला, ठीक है। और पिथौरागढ़ के संस्था-, संस्थापक के रूप में पिथौरा शाही को जाना जाता है। किसे? पिथौरा शाही को पिथौरागढ़ के संस्थापक के रूप में भी जाना जाता है, जिन्होंने यहाँ पे पृथ्वीगढ़ का किला भी बनाया था। ये पॉइंट भी दोस्तों आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं, ठीक है। सौर क्षेत्र के नाम से भी पिथौरागढ़ को ही जाना जाता है, जबकि सीरा क्षेत्र के नाम से डीडी हाट को जाना जाता है। इतने पॉइंट दोस्तों फिलहाल आप यहाँ से नोट डाउन कर लीजिएगा, जो कि एग्जाम्स की दृष्टि से आपसे पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ से भी एक आपसे प्रश्न पूछ रहा हूँ दोस्तों कि एटकिंसन के अनुसार किसके द्वारा पिथौरागढ़ की स्थापना की गई थी? एटकिंसन के अनुसार किसने पिथौरागढ़ की स्थापना की थी? वैसे तो मैक्सिमम इतिहासकार मानते हैं, जैसे कि मदन चंद भट्ट जी या और जो इतिहासकार मानते हैं कि पिथौरागढ़ की स्थापना पृथ्वी शाह के या जो बना पृथ्वी शाही था उसके द्वारा की गई थी, ठीक है, जो कि एक कत्यूरी शासक था जिसने पृथ्वीगढ़ का किला यहाँ पे बनाया था, पिथौरा शाही भी जिसे कहते थे। लेकिन एटकिंसन के अनुसार किसके द्वारा हमारा पिथौरागढ़ की स्थापना की गई थी? तो चंद शासकों के द्वारा की गई थी। और चंद शासकों में भी दोस्तों किसने? पीरी गुसाई, जिसे पृथ्वी गुसाई भी कहते हैं, पृथ्वी गुसाई के द्वारा यहाँ पर पिथौरागढ़ की स्थापना की गई थी या यहाँ पर किला बनाया गया था, यह एटकिंसन का मानना है। तो प्रश्न अगर आपसे पूछा जाता है कि एटकिंसन के अनुसार पिथौरागढ़ के संस्थापक कौन थे, ठीक है, पिथौरागढ़ किसने बसाया था, तो ये बनाया था किसने? पीरू गुसाई ने या पृथ्वी गुसाई ने या पीरी गुसाई ने, याद रखना है आपको। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उत्तराखंड राज्य में चैतू और माणकू कौन थे? ठीक है, तो चैतू और माणकू के बारे में तो हर छोटा-छोटा बच्चा जानता है जो उत्तराखंड की तैयारी करता है। ये कौन थे? चित्रकार थे। और यह प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, चैतू और माणकू कौन थे? चित्रकार थे। और चैतू और माणकू किसके शिष्य थे दोस्तों? मौलाराम के शिष्य थे। किसके? मौलाराम के शिष्य थे। चैतू और माणकू नामक चित्रकारों को संरक्षण किस राजा के द्वारा दिया गया था दोस्तों? तो सुदर्शन शाह के द्वारा। सुदर्शन शाह के द्वारा चैतू और माणकू को क्या दिया गया था? संरक्षण दिया गया था। यानी सुदर्शन शाह के दरबारी में चित्रकला के प्रसिद्ध दो व्यक्ति थे, चैतू और माणकू। अब चैतू और माणकू चित्रकार थे, ठीक है। चैतू और माणकू दोनों अलग अलग चीजों के लिए प्रसिद्ध थे। जो ये चैतू थे ना दोस्तों, चैतू, चैतू को कृष्ण लीलाओं हेतु प्रसिद्ध चित्रकार के रूप में माना जाता है, ठीक है। तो चित्र सॉरी कि कृष्ण लीलाओं के चित्रण पर ख्याति प्राप्त चित्रकार कौन थे उत्तराखंड के? ये थे चैतू, ठीक है, या गढ़वाल की चित्रकला शैली के। और चैतू की तेरह चित्रों में रुक्मणी हरण चित्रशाला वाराणसी स्थित कला भवन में भी संरक्षित है, ठीक है। तो रुक्मणी हरण चित्र किसके द्वारा बनाया गया था? चैतू के द्वारा बनाया बनाया गया था क्या? रुक्मणी हरण चित्र, याद रखना है, चैतू ने क्या बनाया था? रुक्मणी रुक्मणी हरण चित्र बनाया था चैतू के द्वारा, ठीक है। और कृष्ण लीलाओं पर एक प्रसिद्ध ख्याति प्राप्त थी किसको? चैतू को, ठीक है। इसी के साथ में जो अगले हमारे कौन है? माणकू, माणकू, ठीक है। माणकू गीत गोविंद का चित्रण माणकू के द्वारा ही किया गया था और माणकू के द्वारा ही दोस्तों आंख मिचोली नामक चित्र भी बनाया गया था। क्या? आंख मिचोली नामक चित्र किसका है? माणकू का है। प्रश्न पूछा गया दोस्तों, रुक्मणी हरण चैतू का है, जबकि आंख मिचोली किसका है? यह माणकू का है। इन्हें गढ़वाल की चित्रकला शैली के चित्रकारों के रूप में जाना जाता है और मौलाराम के शिष्यों के रूप में इन्हें जाना जाता है। संरक्षण किसने दिया इनको? संरक्षण दिया दोस्तों इनको किसने? सुदर्शन शाह ने। गढ़वाल में चित्रकारिता की शुरुआत कब से हुई थी? सोलहवीं सदी में हुई थी दोस्तों। कब? सोलह सौ अट्ठावन में, जब पृथ्वीपति शाह के दरबार में सुलेमान सिको आता है और सुलेमान सिको अपने दरबार में दोस्तों दो चित्रकारों को लेकर के आता है। एक होते हैं श्यामदास और अगला होता है क्या? उसका पुत्र हरदास, ठीक है। ये दो चित्रकार आते हैं श्याम शाह के, सॉरी पृथ्वीपति शाह के दरबार में, ठीक है। तो परमार राजवंश में चित्रकला की शुरुआत किसके काल से मानी जाती है? तो पृथ्वीपति शाह के काल से मानी जाती है, ठीक है। गढ़वाली चित्रकला शैली किस शैली से संबंधित है दोस्तों? तो कांगड़ा शैली से संबंधित है गढ़वाली चित्रकला शैली। कौन सी? कांगड़ा शैली से यह संबंधित है गढ़वाली चित्रकला शैली, ठीक है। उसके बाद में इसी हरदास का पुत्र होता है कौन दोस्तों? हीरालाल। हीरालाल जिसे गढ़वाली चित्रकला शैली का सूत्रपात करता भी कहा जाता है, किसे? हीरालाल को। फिर इस हीरालाल का पुत्र होता है कौन? मंगतराम। मंगतराम हीरालाल का पुत्र होता है और इसी मंगतराम का फिर पुत्र होता है कौन? मौलाराम, जिसे गढ़वाली चित्रकला शैली के सर्वश्रेष्ठ चित्रकार के रूप में भी जाना जाता है। किसको? मौलाराम को, ठीक है। मौलाराम की चित्रशाला कहाँ स्थित है? मौलाराम की चित्रशाला दोस्तों श्रीनगर में स्थित है, ठीक है। और कौन मौलाराम से उनकी चित्रशाला में मतलब टिहरी से श्रीनगर जाता था चित्रकला सीखने? तो कुंवर प्रीतम शाह टिहरी से श्रीनगर जाता था चित्रकला सीखने, किससे? मौलाराम से। ये भी आपको याद रखना है। और गढ़वाली शैली के सबसे महान चित्रकार के रूप में मौलाराम तोमर को जाना जाता है। और इनके जो पूर्वज थे उनका मुख्य व्यवसाय क्या था? प्रश्न पूछा गया दोस्तों, तो सुनार इनका मुख्य व्यवसाय था। क्या था? सुनार इनका मुख्य व्यवसाय था। और मंगतराम के पिताजी, मंगतराम का पुत्र था कौन? मौलाराम तोमर, ठीक है। याद रखना गढ़वाली शैली के महान चित्रकार के रूप में भी जाना जाता है मौलाराम को। और मौलाराम को चार राजाओं के द्वारा संरक्षण दिया गया, ठीक है। सबसे पहले प्रदीप शाह, फिर ललित शाह, फिर जयकीर्ति शाह और उसके बाद उसके बाद में प्रद्युम्न शाह। इन चार राजाओं के द्वारा मौलाराम को संरक्षण प्रदान किया गया था, ठीक है। मौलाराम के द्वारा बनाए गए कुछ चित्र देखते कौन कौन से हैं? चंद्रमुखी, मयंकमुखी, उत्कंठिता नायिका, जयदेव वजीर, दंपति, राधा कृष्ण मिलन, विप्रलंबा नायिका, सितार प्रिया, हिंडोला, मस्तानी, वासक छटिया, ये इनके द्वारा बनाए गए कुछ चित्र हैं जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं, तो आपको ये याद रखने हैं। तो चित्रकला का भी हमने मोटा मोटा इतिहास पढ़ लिया है। शुरुआत पृथ्वीपति शाह के समय से होती है सोलह सौ अट्ठावन में, जब मुगल शहजादा सुलेमान सिको यहाँ पर आता है अपने साथ दो चित्रकारों को लेकर, श्यामदास और हरदास को, ठीक है।
अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि हेनरी रैमजे कुमाऊं के शासक किस वर्ष नियुक्त हुए थे? तो ये बहुत सरल सा प्रश्न है। हेनरी रैमजे कुमाऊं के शासक दोस्तों अठारह सौ छप्पन में नियुक्त हुए थे। कब? अठारह सौ छप्पन में। और कुमाऊं के सर्वश्रेष्ठ या अगर हम कहें कुमाऊं में सर्वाधिक जो प्रसिद्ध कमिश्नर थे या कुमाऊं कमिश्नर थे कौन थे? वो थे हेनरी रैमजे थे, जिन्हें कुमाऊं का राजा भी कहा जाता है। कुमाऊं का मुकुट रहित राजा भी दोस्तों किसको कहा जाता है? हेनरी रैमजे को ही कहा जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय पे कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय पे भी कुमाऊं कमिश्नर हेनरी रैमजे ही थे, जो कि एग्जाम में बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। अठारह सौ छप्पन से लेकर के यह अठारह सौ चौरासी तक कुमाऊं कमिश्नर के पद पर रहे थे और उत्तराखंड में सर्वाधिक समय तक कुमाऊं कमिश्नर के पद पर कौन रहे थे? हेनरी रैमजे ही रहे थे, ठीक है। हेनरी रैमजे कौन से नंबर के कुमाऊं कमिश्नर थे? छठे नंबर के कुमाऊं कमिश्नर थे। मूलतः किस देश के निवासी थे? स्कॉटलैंड के निवासी थे मूलतः। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इनके समय पर ही हुई थी। सर्वाधिक लोकप्रिय कमिश्नर के रूप में इन्हें जाना जाता है, ठीक है। कुमाऊं का राजा, कुमाऊं का केसर, कुमाऊं का मुकुट रहित राजा नाम से हेनरी रैमजे को जाना जाता है, जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय पे हमारे कौन थे? कुमाऊं कमिश्नर थे, ठीक है। छठे कुमाऊं कमिश्नर थे। इसी के साथ साथ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इनके समय पे हुई थी। इनके समय पर ही दोस्तों कालू सिंह मेहरा जी के द्वारा अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिवीर नामक संगठन भी बनाया गया था, ठीक है, जो कि उत्तराखंड का प्रथम संगठन था क्या? क्रांतिवीर नामक संगठन। और उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के नाम से भी कालू सिंह मेहरा जी को ही जाना जाता है। इनके द्वारा यह संगठन बनाया गया था, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान दोस्तों हेनरी रैमजे ने रणवीर सेना का भी गठन किया था। कौन सा? रणवीर सेना का भी गठन किया था। हेनरी रैमजे दोस्तों समस्त कुमाऊं को किस धर्म में बदलना चाहता था? ईसाई धर्म में बदलना चाहता था, ठीक है। हेनरी रैमजे के द्वारा ही अठारह सौ छप्पन में कुमाऊं काउंसिल की स्थापना की जाती है। कुमाऊं काउंसिल की स्थापना हेनरी रैमजे के द्वारा ही की जाती है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना अठारह सौ तिरासी में हेनरी रैमजे के द्वारा ही की जाती है, ठीक है। हेनरी रैमजे के द्वारा ही दोस्तों अठारह सौ बासठ के आसपास में जसुली सौक्यान या जसुली दतौली से मिलकर के, उनके साथ में मिलकर के कई स्थानों पर धर्मशालाओं का निर्माण भी कराया गया था, ठीक है। हेनरी रैमजे के द्वारा ही दोस्तों तराई भाबर क्षेत्र में सड़कों का जाल बिछाया गया था या नहरों का जाल बिछाया गया था, ठीक है। हेनरी रैमजे के द्वारा ही दोस्तों अठारह सौ अट्ठावन में लाइसेंस नीति को समाप्त किया गया था और वनों की ठेकेदारी व्यवस्था को भी बंद किया गया था, ठीक है। कुमाऊं में प्रथम वन संरक्षक के रूप में भी हेनरी रैमजे को ही जाना जाता है, ठीक है। कुमाऊं में आपदा प्रबंधन का कार्य करने वाले प्रथम कमिश्नर के रूप में भी हेनरी रैमजे को ही जाना जाता है, ठीक है। देहरादून की क्रांति जो अठारह सौ सत्तावन में हुई थी बम्बू खां के नेतृत्व में, वो उस टाइम पे भी कुमाऊं कमिश्नर कौन था? वह हमारे हेनरी रैमजे ही थे। प्रथम मेथोडिस्ट चर्च की स्थापना जब नैनीताल में विलियम बटलर के द्वारा अठारह सौ अट्ठावन में की गई थी, उस टाइम पे भी हमारे कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? हेनरी रैमजे ही थे। हेनरी रैमजे के द्वारा ही दोस्तों अठारह सौ चौवन में अल्मोड़ा में कुष्ठ रोगियों हेतु एक अस्पताल भी बनाया गया था। ये सारे फैक्ट आपको दोस्तों हेनरी रैमजे से याद रखने हैं, जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। अठारह सौ सत्तर में जब डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है बुद्धि बल्लभ पंत जी के नेतृत्व में, या इस टाइम पे भी कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? हेनरी रैमजे ही थे, ठीक है। जब शेड्यूल डिस्ट्रिक्ट एक्ट आता है अठारह सौ चौहत्तर में, कुमाऊं को अधिसूचित क्षेत्र घोषित किया जाता है शेड्यूल डिस्ट्रिक्ट एक्ट अठारह सौ चौहत्तर के तहत, उस टाइम पे भी कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? हेनरी रैमजे ही थे। तो हेनरी रैमजे का पोस्टमार्टम यहाँ पर हो गया है। और आज का दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड राज्य का पहला निवेशक सम्मेलन डेस्टिनेशन उत्तराखंड में कहाँ आयोजित किया गया था? तो उत्तराखंड राज्य का पहला निवेशक सम्मेलन डेस्टिनेशन उत्तराखंड आयोजित किया गया था। कब आयोजित किया गया था पूछा गया, तो ये क्या कहते हैं दोस्तों, कब? 7 से 8 अक्टूबर 2018 को। देखिए दोस्तों ऑप्शन देखिए कितने क्लोज हैं, 6 से 7, 5 से 6, 4 से 5। तो 7 से 8 अक्टूबर 2018 को उत्तराखंड राज्य का पहला निवेशक सम्मेलन डेस्टिनेशन उत्तराखंड आयोजित किया गया था। कहाँ किया गया था दोस्तों? देहरादून में किया गया था। इसी को दोस्तों हम पढ़ते हैं क्या, Uttarakhand investors summit. Uttarakhand investors summit कहाँ आयोजित हुआ था? देहरादून में आयोजित हुआ था। और देहरादून में जो हमारा राजीव गांधी स्टेडियम रायपुर देहरादून है, वहां पर उत्तराखंड इन्वेस्टर समिट या पहला निवेशक सम्मेलन डेस्टिनेशन का आयोजन किया गया था 7 से 8 अक्टूबर 2018 को। इस टाइम पे मुख्यमंत्री कौन थे? तीरथ सिंह, सॉरी त्रिवेंद्र सिंह रावत जी इस टाइम पे हमारे मुख्यमंत्री थे। और इस इन्वेस्टर समिट का आयोजन किसके द्वारा किया गया था या उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। किसका? इन्वेस्टर्स समिट का। कहां पे? देहरादून में। कब? 7 से 8 अक्टूबर 2018, याद रखना है, ठीक है। और आज का दोस्तों आपका होमवर्क का क्वेश्चन है कि कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन के वन वन्य तथा फलदार पेड़ों का प्रथम कैटलॉग कब प्रस्तुत किया गया था? अठारह सौ तिरानवे से पचानवे, अठारह सौ पचहत्तर से अस्सी, उन्नीस सौ बीस से तेईस या इनमें से कोई नहीं। तो कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन के वन्य तथा फलदार पेड़ों का प्रथम कैटलॉग कब प्रकाशित किया गया था? इसका आंसर दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में देना है। बाकी दोस्तों आपकी वीडियो, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। और जो मैंने आपको बताया हुआ है कि 10-10 मिनट के छोटे-छोटे टॉपिक्स अगर आपको कवर करवाने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, मैं इसकी छोटी-छोटी वीडियोज भी बता दूंगा। बाकी दोस्तों अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर करना है, वीडियोस को सपोर्ट जरूर करें। जब आप लोग सपोर्ट करेंगे तभी हमें भी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। और अगर दोस्तों आप सीरियसली तैयारी कर रहे हैं ना, तो मैंने आपको 10 प्रश्न कराए और 10 प्रश्न से जो भी बंदा सीरियसली लिख रहा होगा ना, तो आज की वीडियो में देखना ढाई सौ प्लस, ढाई सौ प्लस फैक्ट मैंने आपको आज की वीडियो में करा रखे हैं। अगर जो लिख रहा होगा पॉइंट टू पॉइंट उनको ये चीजें पता होंगी। तो thank you friends, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।